हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pharmacognosy, जो दोस्तों d pharma first year वाले स्टूडेंट्स के लिए और जो हमारे सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट हैं उनका जो आगे exit exam होगा उनके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। pharmacognosy के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इस वीडियो के अंतर्गत हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों देख लेते हैं बिना देरी किए जल्दी से इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, ब्लैंक दिया गया है, is a branch of bioscience dealing with medicinal and related products of crude और primary type and obtained from plants। तो दोस्तों किससे, प्लांट से प्राप्त होते हैं, एनिमल्स से प्राप्त होते हैं और मिनरल्स जो खनिज होते हैं उनसे प्राप्त होते हैं। तो वो क्या है दोस्तों, pharmacognosy की ब्रांच होती है। कौन सी होती है, pharmacognosy जब branch of bioscience dealing with medicinal and related product of crude और primary type and obtained from plants, animals and minerals origin. तो नेक्स्ट है दोस्तों, पहला क्वेश्चन हमने हमने देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन यानी सेकंड क्वेश्चन क्या है, ब्लैंक दिया गया है। तो ब्रांच कौन सी है जो Study करती है केमिकल्स की, केमिकल्स ऑब्टेन्ड, जो दोस्तों केमिकल हमें ऑब्टेन्ड होते हैं किससे, फ्रॉम प्लांट्स से। The branch also includes identification of new drugs. तो दोस्तों वो ब्रांच कौन सी है जो आइडेंटिफिकेशन करती है न्यू ड्रग्स का ऑफ प्लांट ओरिजिन से। क्या है, प्लांट ओरिजिन से। तो वो है दोस्तों फाइटोकेमिस्ट्री। कौन सी है, वो है फाइटोकेमिस्ट्री, यानी option D is the right answer, इसमें आ जाएगा फाइटोकेमिस्ट्री ब्रांच। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, देख लेते हैं दोस्तों बिना देरी किए जल्दी से। तो क्वेश्चन नंबर तीन ब्लैंक दिया गया है, divided medicinal plants into fifty groups, पचास ग्रुपों में डिवाइड किया गया है मेडिसिनल प्लांट्स को और दस हर्ब इन ईच। ठीक है दोस्तों, फॉर अ पर्टिकुलर इलनेस यानी पर्टिकुलर बीमारी के लिए। तो दोस्तों किसने किया था ऐसा, वो किया था चरक ने, यानी option A Charak is the right answer. Next question, question number four देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर दोस्तों ब्लैंक है, wrote the oldest herbal document. तो दोस्तों ओल्डेस्ट हर्बल डॉक्यूमेंट पेंटासो किसने लिखा था, in three hundred three three thousand B C, three thousand B C में किसने लिखा था, सिनोंग ने। किसने लिखा था, सिनोंग आ जाएगा इसमें, Shennong. Option C is the right answer. Next question, question number five, the evolution the evolution of blank depends on pharmacognosy. Pharmacognosy पर डिपेंड्स है वो नोबल मेडिसिन्स, इसमें आ जाएगा novel medicines depends on pharmacognosy. तो option B is the right answer. Next question, question number six is the last question of this chapter. Blank enhances bioavailability, bioavailability को बढ़ाता है, कौन बढ़ाता है, piperine, piperine. Option A is the right answer. तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you दोस्तों।